Hi guys, welcome to my channel once again. और हम डिस्कशन कर रहे थे tenses के बारे में and I hope that you are understanding tenses very well. अब तक हम tense के इंट्रोडक्शन के बाद में हमने इंडेफिनिट tense को पढ़ा तीनों ही रेफरेंसेस में, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में, कंटिन्यूस को पढ़ा तीनों के साथ में। And today we are going to read three of the tenses of perfect tense. आज हम परफेक्ट tense के बारे में बात करने वाले हैं। परफेक्ट का मतलब होता है कार्य पूर्ण हो चुका है, कार्य पूर्ण हो चुका था या कार्य पूर्ण हो चुका होगा। काम की जो कंप्लीटनेस है, परफेक्टनेस है, उसे परफेक्ट tense में शो करते हैं। And I just want to give you three of the examples to show perfect tense. जैसे एग्जाम्पल है मैं खेल चुका हूँ, सेकंड एग्जाम्पल मैं खेल चुका था, एंड थर्ड एग्जाम्पल मैं खेल चुका होऊंगा आने वाले टाइम में, मैं खेल चुका होऊंगा। इन तीनों को देख के लग रहा है कि तीनों परफेक्ट हैं, but they are of different time, अलग अलग टाइम है तीनों में। देखो मैं खेल चुका हूँ, ये आपको पता ही होगा present perfect tense है, प्रेजेंट का परफेक्ट tense. मैं खेल चुका था, ये है पास्ट का परफेक्ट tense, और मैं खेल चुका होऊंगा, ये है फ्यूचर का परफेक्ट tense. चुका हूँ यानी वर्तमान काल है, चुका था यानी भूतकाल है, और चुका होऊंगा यानी भविष्य काल है। तो I hope that you are enjoying my videos very well. और अगर आपको इनमें आनंद आ रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, so that you can support my channel. अब हम बात करते हैं इन तीनों में से सबसे पहले present perfect tense के बारे में। present perfect tense के बाद हम देखेंगे पास्ट परफेक्ट tense को, और इसके बाद हम देखेंगे फ्यूचर परफेक्ट tense को। बहुत ही अच्छी तरह समझने वाले हैं। present perfect tense का मतलब है वर्तमान में, वर्तमान में अभी हमारा काम पूर्ण हो चुका है, काम खत्म हो चुका है। जैसे मैंने खाना खा लिया है, मैं चाय पी चुका हूँ, वह खेल लिया है, वह बात कर चुका है, उसने पत्र लिख लिया है और वह कॉलेज जा चुका है। इन सारी चीज़ों को हम present perfect tense में लेंगे। तो मेरे कुछ खास एग्जाम्पल हैं जिससे कि नियम क्लियर हो सके। पहला रहेगा एफर्मेटिव सेंटेंस का, मैं हॉकी खेल चुका हूँ, एफर्मेटिव सेंटेंस सकारात्मक वाक्य का। नंबर 2 एग्जाम्पल नेगेटिव है, मैं हॉकी नहीं खेल चुका हूँ। और नंबर 3 इंटेरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक वाक्य रहेगा, क्या मैं हॉकी खेल चुका हूँ। इन तीनों को समझने के लिए वही हमारे छोटे छोटे सिंपल नियम हैं। सबसे पहले वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाएंगे प्रत्येक सेंटेंस में। वर्ब की थर्ड फॉर्म बताएगी काम की परफेक्टनेस को, काम के पूरा होने को। नंबर 2 बात, हैज और हैव का यूज़ करेंगे। सब्जेक्ट कहीं आई या बहुवचन होगा प्लूरल तो हैव का यूज़ करेंगे सब्जेक्ट के बाद में, और सब्जेक्ट कहीं एक वचन ही, सी, इट या कुछ और होगा तो हैज का प्रयोग करेंगे। किसके साथ में? सब्जेक्ट के साथ में, सब्जेक्ट के साथ प्रयोग करेंगे, यानी आई और बहुवचन के साथ हैज have का यूज़ करना है। दूसरा है have has के बाद नॉट लगाएंगे। कहाँ पर लगाएंगे? नेगेटिव सेंटेंस में। जैसे सेंटेंस है नहीं खेल चुका हूँ, हैज have के प्रयोग के बाद नॉट का प्रयोग करना है नेगेटिव सेंटेंस में, ये याद रखेंगे। और नेक्स्ट बात रहेगी, जब हम क्वेश्चन बनाते हैं, प्रश्न बनाते हैं, जैसे क्या मैं हॉकी खेल चुका हूँ, इन प्रश्नों में सब्जेक्ट से पहले हैज have का प्रयोग किया जाएगा। फिर से मैं आपको बताऊं, आई और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में कौन सी वर्ब आएगी? हैव आएगी, हेल्पिंग वर्ब। और अदर एक वचन जो करता है, ही she it या अन्य हैं, उनके साथ हैज का यूज़ किया जाएगा। वही अपना कर्ता क्रिया कर्म वाला नियम है। एग्जाम्पल लेते हैं, मैं हॉकी खेल चुका हूँ, इसकी अंग्रेजी हम बनाएंगे तो I have played hockey, I have played hockey. ये साथ ही साथ में आप नोट करते रहें, यानी सब्जेक्ट के बाद में हैव का यूज़ किया है, आई और बहुवचन कर्ता के साथ हैव का यूज़ किया जाता है। और ये प्लेड जो है वर्ब, प्ले वर्ब खेलने की सेकंड फॉर्म भी प्लेड होती है, थर्ड फॉर्म भी प्लेड होती है, but here we are using here third form of verb. यहाँ थर्ड फॉर्म यूज़ करनी है, थर्ड फॉर्म काम की कंप्लीटनेस को बताने के लिए। परफेक्ट tense में थर्ड फॉर्म रहेगी, प्रेजेंट परफेक्ट हो, पास्ट परफेक्ट हो या फ्यूचर परफेक्ट हो, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज़ करनी है। इसलिए हम एक साथ कंपेरेटिव तरीके से तीनों टेंसों को पढ़ रहे हैं इधर। दूसरा है मैं हॉकी नहीं खेल चुका हूँ, वही सेंटेंस में आई और हैव आ गया, और हैव के तुरंत बाद किसका प्रयोग करेंगे? नॉट का प्रयोग करेंगे। मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म रहेगी प्लेड हॉकी, HOCKEY। इसमें हमने देखा आई के बाद में हेल्पिंग वर्ब और उसके तुरंत बाद नॉट का प्रयोग, अर्थात मेन वर्ब से पहले थर्ड फॉर्म से पहले नॉट का प्रयोग करेंगे। प्रश्न की जब बात करते हैं क्या मैं हॉकी खेल चुका हूं, ऐसी सिचुएशन में मैंने आपको बताया कि सब्जेक्ट से पहले हमें हैज या हैव का प्रयोग करना है, तो बहुवचन और आई के साथ हैव आता है और उसके बाद में थर्ड फॉर्म ये है ही, have I played hockey, और क्वेश्चन मार्क आ जाता है लास्ट में। ये तीनों सेंटेंस हमारे तीनों रूल्स को शो करते हैं। रूल है मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर कहीं भी परफेक्ट होगा। नंबर 2, प्रेजेंट में सब्जेक्ट के बाद में हैज have का प्रयोग करना है, आई और बहुवचन के साथ हैव और बाकी सभी के साथ हैज आएगा, ही she it के साथ हैज आएगा, ध्यान रखेंगे। और क्वेश्चन बनाते समय सब्जेक्ट से पहले हैज have का यूज करना है। तो ये रहा हमारा present perfect tense. अब हम बात करते हैं पास्ट परफेक्ट tense के बारे में।
तो अब बात कर रहे हैं हम नंबर 2 पास्ट परफेक्ट tense के बारे में। प्रेजेंट में हमने देखा कि काम पूर्ण हो चुका है और पास्ट में हम बात करेंगे तो कार्य पूर्ण हो चुका था। कब पूर्ण हो चुका था? पास्ट में किसी समय तक या किसी समय से पहले, पास्ट में किसी डेफिनेट समय से पहले कार्य पूर्ण हो चुका था, वो आएगा पास्ट परफेक्ट tense में। फॉर एग्जाम्पल, वह 2010 से पहले यहाँ आ चुका था, यानी पास्ट का टाइम है 2010 और उससे भी पहले की कोई बातें। पहले की क्यों कर रहे हैं? क्योंकि पास्ट की बातें पास्ट इंडेफिनिट tense में मैंने आपको पढ़ाई थी, और पास्ट से भी पहले की अगर कोई बातें हैं वो past perfect tense. Past perfect का मतलब क्या होता है? पास्ट ऑफ the past, भूतकाल के भी भूतकाल को पास्ट परफेक्ट tense कहते हैं। तो भूतकाल का समय 2010 दे रखा है और उससे भी पहले पास्ट परफेक्ट tense की बातें हैं। नंबर 2, वह 2010 से पहले यहाँ नहीं आ चुका था, उसी का नेगेटिव सेंटेंस है। 2010 से पहले का नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे। एग्जाम्पल नंबर 3 है, क्या वह 2010 से पहले यहाँ आ चुका था? प्रश्न पूछेंगे। जब भी ये काम हम करेंगे कुछ रूल्स को फॉलो करेंगे। रूल नंबर 1, मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म हमें यहाँ पर प्रयोग करनी है। वर्ब की थर्ड फॉर्म के अलावा नेक्स्ट याद रखना है हमें, प्रेजेंट में जहां हमने हैज और हैव का प्रयोग किया था अलग अलग सब्जेक्ट के साथ में, वहां हम हैड का प्रयोग करेंगे। सब्जेक्ट सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, no matter, we have to use had here, या हैड का प्रयोग करेंगे। और अगर नेगेटिव सेंटेंस बनाना है कि नहीं आ चुका था, तो नेगेटिव सेंटेंस में हैड के साथ में क्या लगाएंगे? नॉट लगाएंगे। नेगेटिव सेंटेंस में हैड के बाद में क्या लगाएंगे? नॉट लगाएंगे। प्रश्न बनाने के लिए हैड का यूज सब्जेक्ट से पहले करेंगे। इन बातों को ध्यान रखना है। अब हम सेंटेंस बना रहे हैं। सेंटेंस है वह 2010 से पहले यहाँ आ चुका था, वह 2010 से पहले यहाँ आ चुका था। बिल्कुल 2010 से पहले यहाँ आ चुका था। गेट लगाना। तो देखिए सब्जेक्ट वह लेते हैं ही, सब्जेक्ट है ही। अब मैंने बताया था सब्जेक्ट के तुरंत बाद हैड का यूज करना है पास्ट दिखाने के लिए, तो he had. और उसके बाद मैंने बताया मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आने के लिए, आना होता है कम, कम केम कम में, कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती है। यहाँ आ चुका था, he had come here. कब आ चुका था? 2010 से पहले, तो पहले के लिए बिफोर आ जाएगा।
before 2010। अब इस सेंटेंस में देखिए, he had come here before 2010। यहाँ आप देख के कह सकते हैं कि कम फर्स्ट फॉर्म तो नहीं है कहीं, it is not first form, it is third form of the verb. ध्यान रखेंगे मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आती है परफेक्ट tense में, वो प्रेजेंट हो, पास्ट हो चाहे फ्यूचर हो। और कम केम कम में कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती है। सब्जेक्ट के बाद हेड लगाएंगे, सब्जेक्ट एक वचन हो चाहे बहुवचन। दूसरा है वह 2010 से पहले यहाँ नहीं आ चुका था, तो सब्जेक्ट ही और हेड हमने लिख दिया। नहीं आने के लिए नेगेटिव सेंटेंस में हेड के साथ में लगाएंगे नॉट, और वही वर्ब की थर्ड फॉर्म कम। यहाँ के लिए हियर आया है और 2010 से पहले तो बिफोर 2010 आ जाएगा। इसमें ध्यान रखें हेड के बाद नॉट लगाना है। नेक्स्ट, प्रश्न करते समय क्या हुआ है 2010 से पहले यहाँ आ चुका था। प्रश्न करते समय सब्जेक्ट से पहले हेड का प्रयोग करेंगे तो हेड ही, आगे वही वर्ब की थर्ड फॉर्म रहेगी, कम here before 2010, और लगाते हैं क्वेश्चन मार्क। प्रश्न बन गया had he come here before 2010। ये हुआ हमारा past perfect tense. Past perfect tense के हमने तीनों एग्जाम्पल देखे। He had come, वह आ चुका था। He had not come, वह नहीं आ चुका था। हैड ही कम, क्या वह आ चुका था। ये है past perfect tense. अब हम आते हैं फ्यूचर परफेक्ट tense पर। प्रेजेंट tense, पास्ट tense और फ्यूचर tense, तीनों के साथ में हम यहाँ कंपैरेटिव तरीके से पढ़ रहे हैं। परफेक्ट tense को यानी कार्य के पूर्ण हो चुकने की स्थिति को। फ्यूचर परफेक्ट tense का मतलब कल या आने वाले समय में हमारा कार्य पूर्ण हो चुका होगा, कार्य पूर्ण हो चुका होगा। तीन एग्जाम्पल लिए हैं। एफर्मेटिव, मैं हॉकी खेल चुका होऊंगा। नेगेटिव, मैं हॉकी नहीं खेल चुका होऊंगा। इंटरोगेटिव, क्या मैं हॉकी खेल चुका होऊंगा। हाँ जी, क्या मैं हॉकी खेल चुका होऊंगा। और इनके वही तीन नियम याद रखेंगे। नंबर 1, वर्ब की कौन सी फॉर्म लगानी है? Third form. प्रत्येक परफेक्ट में प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है। नंबर 2, will have का प्रयोग करेंगे। प्रेजेंट tense में हमने have has का प्रयोग किया, पास्ट में हैड का किया, यहाँ will have का करेंगे, सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल। नंबर 3, नेगेटिव सेंटेंस बनाने में विल और हैव के बीच में नॉट लगाना है, यानी हो जाएगा will not have का प्रयोग करना है नेगेटिव सेंटेंस में। और नंबर 4, क्वेश्चन बनाते समय विल का प्रयोग सब्जेक्ट से पहले करेंगे।
विल आएगा सब्जेक्ट से पहले, इसका मतलब है have subject के बाद आएगा उस सेंटेंस में। पहला है मैं हॉकी खेल चुका होऊंगा, तो यहाँ सेंटेंस को हम बना रहे हैं। I will have का यूज़ करना है, मैंने आपको बताया I will have, और वर्ब की थर्ड फॉर्म प्ले की, तो प्लेड हॉकी। यहाँ ध्यान से देखें, आई सब्जेक्ट के बाद में सब्जेक्ट एक वचन हो चाहे बहुवचन, will have ही लगाना है, और उसके बाद मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लेड I है। I will have played, मैं खेल चुका होऊंगा। ऑब्जेक्ट को लास्ट में रखेंगे हॉकी, ये हमारी वर्ब की थर्ड फॉर्म है, याद रखेंगे। दूसरा है मैं हॉकी नहीं खेल चुका होऊंगा, तो आई, मैंने आपको बताया कि विल और हैव के बीच में क्या लगाना है, नॉट लगाना है। I will not have, वही वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी, प्लेड हॉकी। आने वाले समय में I will not have played hockey, यानी तब तक मैं हॉकी नहीं खेल चुका होऊंगा। और तीसरा क्वेश्चन है क्या मैं हॉकी खेल चुका होऊंगा। क्वेश्चन में विल सबसे पहले आ जाएगा और सब्जेक्ट नंबर 2 पे चला जाएगा, यानी will I have. इसका मतलब है विल और हैव को तोड़ देंगे, सब्जेक्ट से पहले विल और सब्जेक्ट के बाद में हैव आ जाएगा। Will I have, verb की थर्ड फॉर्म, प्लेड हॉकी, और क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। सेंटेंस बन गया क्या मैं हॉकी खेल चुका होऊंगा उस समय तक, तो will I have played hockey. तो फ्रेंड्स अभी हमने समझा प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट को। इनके बारे में अगर आप थोड़ा सा भी अभ्यास करेंगे तो डेफिनेटली आपको tense पूरी तरह समझ में आ जाएंगे। कल के हमारे वीडियो में हम present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इससे पहले मेरे वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा और प्लेलिस्ट का नाम है Spoken English. उसमें आपको लेटेस्ट सारे के सारे वीडियोज एक सीक्वेंस में मिलेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।